ड काईनी एह साथ को प्ता में तो बात करते हैं तो याँ सबसे पाहले में आपको बता देना अगर मैं आपको याँ प्रसाइज है जो है फिल्ट झमेरेशनिय के साथ इलेवन्थ जनुरेश्चे साथ देखने को मिलगा सबी laptop में आपको SSD देखनी को मिलेगी 8GB RAM जो है वो minimum आपको देखनी को मिलेगी मिलेगी प्लस आपको integrated graphic card मिलेगा and कई laptop में ऐसे भी बताऊंगा जिसमें आपको 2GB graphic card भी minimum देखनी को मिलेगा तो वीडियो के साथ बने देना, skip or not करना, बात करता है number 5 की, number 5 पर यार मैंने रखा है MI Notebook 14 को, अगर इस laptop की बात करूँ सबसे पहले, 2020 में बहुत लोग ने इसको पसंद किया बट मैं इसके minus point की भी आपसे बात कर लेता हूँ, minus point की बात करूँ, आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन इसको upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आ जाता है तो डिस्प्ले की बातों को 14-inch Full HD Plus डिस्प्ले मिल जाती, जो कि एंटीक लिए डिस्प्ले है, परसासर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है Storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती Graphic Card की बातों को Intel UHD Graphic Card भी मिल जागा, आपको MX350 2GB के साथ भी Graphic Card देखने को मिल जागा उपरेनी सिस्टों की बात करूँ, आपको Windows 10 मिल जाती है, बैंटरी की बातों को 10 hours का बैंटरी backup परवाइड कर देता है जो कि सच में एक मानस पॉइंट आ जाता है, तो भी अगर आपने जाना है, आप जा सकते हो, वैसे laptop देखा जाया है, पूड़ा आपको इतना बैटरी backup नहीं मिलता, अभी आगी बात करता है, नमबर 4 की, नमबर 4 की बात करूँ, नमबर 4 पर यार मैंने रखी है HP 14 को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले यार मैं बात करता हूँ, कई बंदे मुझे मैं सी करते हैं, मुझे HP का laptop चाहिए, मुझे Dell का ह अगर आप भी उनमें से आते हो, आप जा सकते हो, HP 14 की, और अगर इसके specification की बात करूँ, laptop बहुत अगरा, ये दो colors में देखनी को मिलता है, लेकिन black color में मुझे जादा सूट करता है, अगर आप ले जाना है, तो black color आप भी try कर लेना, आपको पसंद आने वाला है, ठीक है, इसमें आपको i3 मिलेगा, 10th generation के साथ भी मिल जागा, 11th generation के साथ भी मिल जागा, मैं आपको कहना जाता हूँ, अगर आप 41,000 या 42,000 पे कर सकते हो, आपको i3 11th generation के साथ मिल जागा, जो की latest processor है, बहुत अगरा प्रसाइसर, अगर आप में कोई heavy software यूज करना, आप कर सकते हो आपको 8GB RAM मिल जाते हैं, जो कि आप upgrade कर सकते हो, 16GB तक, जो कि इसका plus point आजाता, मैं main specification की बात करी लेता हूँ, आप से deeply बात करी लेते हैं, तो display की बात करूँ, आपको 14 inch full HD display मिल जाते हैं, जो की 16 refresh rate के साथ आते हैं, प्रसाइसर की बातों को i3 10th generation के साथ मिल जागा, आप आपको 11th generation के साथ मिल जागा, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते हैं, प्लस upgrade आप कर सकते हो, 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाकते हैं, ग्राफिक कार की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाते हैं, उप्रेणी से इसने की बात करूँ, आपको Windows 10 मिल जाते हैं, प्लस 10th generation के साथ मिल जागा, 11th generation के साथ भी मिल जागा, अगर आप 11th generation के आओ जा सकते हो, आपके लिए best deal हो सकते हैं, मैंने link प्रवाइड किया हूँ, अगर आप HP का ही laptop लेना चाहते हो, आपके लिए perfect deal हो सकते है, HP 14, अभी आगी बात करते हैं, number 3 की, number 3 की बात करो, लेकिन number 3 क करने से पहले मैं आपको कहा देना चाहता हूँ, फिर से repeat कर देना चाहता हूँ, मैं जो भी आपको laptop बता रहा हूँ, for students के लिए अगर आप engineering करते हो, उसके बाद coding करते हो, programming करते हो, photo acting करते हो, video acting करना चाहते हो, 1080p पर end भी अगर आपने normal setting पर gaming करनी है, आप इन laptop पे कर सकत तो बस मैं आपको इतना फिर से कहा देना चाहते हूँ, जितनी भी आपको RAM मिलते है, सभी मैं आपको 8GB RAM मिलेगी, लेकिन आप अगर upgrade कर सकते हो, आपने कर लेगी है, जो कि आपके लिए best deal हो जागी, because आपको ग्राफिक कर इतना तगरा नहीं मिलता, आपको integrated graphic card मिलता, अगर मैंने रखी है, Lenovo IdeaPad Slim 3i को, अगर इस laptop की बात को आपको बहुत कसंद आने वाला, अगर आपका budget 40,000 से भी कम है, ये laptop आपको 37,000 के budget में मिल जाता है, प्लस आपको इसके साथ Lenovo जो है laptop bag देखने को मिल जाता है, तो अगर आपने laptop को कहीं carry करना है, आप वो carry कर सकते हो प्लस मैं आपको बता ने जाता हो, इस bag की price में 2,000 देखने को मिल जाता है, तो यार, इस laptop का price हो जाता है, 35,000, प्लस बैज अगर आप SBI चाई, HDFC कार यूज कर लेगे तो आपको 5% या 10% off भी देखने को मिल जाता है, अगर आप उसको यूज कर लोगे, आपका 5,000 और भी less हो जागा, तो इस laptop का price आपको 30,000, मतलब 30,000 के बतर में आपको ये laptop देखने को मिल जाता है, laptop बहुत जादा तगड़ा, इस price range में Lenovo हो गया, इस सर हो गया, बहुत जादा सही deal परवाइड करते हैं, customer को, मैं दिल से चाहता हूँ भी, अगर आप, आपका budget सौरी कम है, तो इस laptop को एक बार आप चैको जरूर करना, Lenovo IdeaPad Slim 3, Ico मैंने link परवाइड किया, आपको description box में देखने को मिल जागा, अभी बात करते हैं, display की तो 15.16 आपको full HD plus display मिल जागे, जो की 16 refresh rate के साथ आते है, processor की बात करूँ, आपको i3 10th generation के साथ में मिल जागा, 11th generation के साथ में मिल ज generation लोगे, उसका प्राइज आपको 40,000 के बजर में मिलेगा, अगर आपने 10th generation की जाना, उसका प्राइज आपको 37,000 के बजर में मिलेगा, storage की बात करो, आपको 8GB RAM मिल जाते है, upper grade आप 12GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते है, graphic card की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाता है, pretty system की बातों को window 10 मिल जाते है, प्लस आपको MS office मिल जाते है, 2019 version, battery की बात करूँ, आपको 7 hours का battery backup परवाइड कर देता, price की बात करूँ, इसका price मैंने आपको पहले भी बता दिया, 35,000 के बजर में, आपको 10th generation मिल जाते हैं, and 45,000 के बजर में, आपको 11th generation के साथ Lenovo IdeaPad Slim 3i देखनी को मिल जाएगा, तो यार, main specification मैंने आपको laptop के बता दिया, laptop पूरा तगड़ा, अगर आपने इस क्या हो जाना है, आप normally smoothly जा सकते हो, अभी आभी बात करते है, number 2 की, number 2 की बात करो, number 2 पर यार, मैंने रखिया, Asus Vivabook Ultra 15 को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे main specification की बात कर लेता है, display की बात करूँ, आपको 15.6 inch full HD plus display मिल जादी, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, processor की बातों को i3 11th generation के साथ मिलेगा, storage की बात करूँ, आपको 8 GB RAM मिल जागी, upper grade आप 16 GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाते है, graphic card की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाते हो, predecessor की बात को Windows 10 देखने को मिल जाते है, प्लस आपको MS Office भी मिल जागा, 2019 version, battery की बात करूँ, आपको 67 hours का battery backup provide कर देता है, price की बात को 42,000 के budget में, ASUS VivoBook Ultra 15 देखने को मिल जाती है, तो यहार main specification में आपको बता दिया, ASUS VivoBook Ultra 15 के भी, इसके specification पूरे तगडे आपको i3 11 generation के साथ मिल जाता है, जो की latest processor उसके अपर तो कोई भी नहीं देखने को मिलता है, and इसके price range की बात को 41,000 के budget में मिल जागा, but यार, आपको stylish design में मिल जाता है, slim and stylish design है, अगर आपको वो चीज़े matter करती है, आप इसके और जा सकते है, प्लस अगर आपने पढ़ते हो, greater कर लेना, आपको आगी बात करते है, number one की बात करो, number one की बात करने से पहले में आपको कह देना जाता हूँ भी, अगर आपका budget 45,000 तक हो जाता है, आप इस laptop के अचल जाना, अगर आप मतलो 40,000 ही pay कर सकते हो, तो Asus Vibook Ultra 15 आपके लिए best deal हो सकते है, अगर आप 40,000 भी नहीं पैनल डेस्प्ले, प्रोसेसर की बातों को आई फाइफ टैंथन जनेरेशन के साथ मिलता है, स्टोरेज की बातों को 8GB RAM मिल जाते है, एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है, ग्राफिक कार की बातों को निवीड या जीफो MX350 देखने क को मिल जाएगा, तो यहार मेन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिये, इस स्पायर 5 की, यह लैप्टव मैंने इसलिए रखा भी, अगर आप थोड़ा सा भी एक्स्टा पे कर सकते हो, लैप्टव पूरा लूटेड मिल जाता, अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टर करना है, प्रोग्रामिंग करते हो, कोडिंग करते हो, अर्फिटेक्शन की स्टड़ी करें, उसके बाद भी अगर आपने फोटो एट्टिंग करनी है, एंड भी अगर आप इंज्विनिंग स्टुटों, आप सभी के लिए ब्यास्त दील हो सकते हैं, तो यह अभी मैंने कि यह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, तो चागूर कर लेना, अगर आप चागूर करना जाते हो, आपके लिए ब्यास्त दील हो सकते हैं, देखना भी चाहिए, तब ही मैंने सभी के लिंक दिये हुए, अगर आपने बाइंग करने हैं, झाल, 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